Next question. Question says a cord is used to lower vertically a block of mass m by a distance d with with constant downward acceleration g by 4. सवाल ये है work done by the cord on the block will be, option है m g d by four, three m g d by four या फिर minus three m g d by four या फिर एम जी डी। ऑलराइट, सिंपल सवाल है। uh, थोड़ी सी यहाँ पे डेफिनेशंस की अपने को ज़रूरत पड़ेगी। सो, हम ये कर रहे हैं कि एक, एक आपका ब्लॉक है, ये रस्सी, इस ब्लॉक को हम नीचे आपका जी बाय फोर एक्सेलेरेशन से नीचे लेके जा रहे हैं। तो यहाँ पे हमें बताना है कि जब हमने डी डिस्टेंस ट्रेवल किया है, यहाँ से लेके हम यहाँ तक आए हैं, डी डिस्टेंस ट्रेवल किया है, तो वर्क डन कितना होएगा। राइट, तो कोई पार्टिकल जो अगर आपका जी बाय फोर टेंशन जो आपकी इस केस में होएगी, सो टेंशन को हम लिखते हैं m g minus g by four, because आप इसको नीचे जी एक्सेलेरेशन से लेके आ रहे हैं, तो यहाँ पे डाउनवर्ड एक्सेलेरेशन है, तो एम जी प्लस ए में हम ए की value minus g by four लिखेंगे। सो आपकी जो टेंशन हो गई ये हो गई m g three m g by four, ये आपकी टेंशन हो गई। और यहाँ पे हम जो वर्क डन लिखेंगे, सो वर्क डन जो होता है that is equal to F dot S, यानी कि एफ एस कॉस थीटा। नाउ यहाँ पे जो आपका फोर्स हो गया, फोर्स हो गया three m g by four, S हो गया आपका डी, और कॉस होएगा यहाँ पे वन ट्वेंटी डिग्री एंगल का, बिकॉज यहाँ पे फोर्स का, फोर्स जो लग रहा है आपका टेंशन ऊपर की तरफ है और डिस्प्लेसमेंट नीचे हो रहा है, उन दोनों के बीच में आपका एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल है। सो इसके बेसिस पे हम कह सकते हैं, कॉस वन एट्टी अपने को पता है माइनस वन होता है। सो इसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि जो आपका वर्क डन आएगा वो होएगा minus three m g d by four. So based on this option number C minus three m g d by four would be the right answer.